पुरादबाद के थाना चजलेट शेत्र के ग्राउं मानपुर में पुरानी रंजिश के चलते मारपीट का मामला सामने आया है गाउं मानपुर में समसुद्दीन पुत्र या सीन का परिवार रहता है जो कि समसुद्दीन एक गरीब और बिमार विक्ति है जो कि किसी निजी जॉक्टरों के पास छे हजार रुपे की चपरासी की नौकरी कर अपने परिवार का पालन पोशन कर रहा है जिस पर समसुदीन का कहना है कि दो दिन पूर्व में अपने घर में अपनी पतनी मुस्ले मीना और अपने बेटे अधनान तेरा वर्षी के साथ सोया हुआ था जो कि महले के ही निवासी साहिल पूतर इसलाम रहतली पूतर जुम्मा रात को हात में दारदार हतियार लेकर आए और हमला कर दिया मार पीट की गई और दस हजार रुपेले कर चले गए बीती रात फिर दोनों घर पर आए और पतनी और बेटे के साथ मार पीट की बेटे को जान स जढ़ा दो देडिए संसुदीन का कहना है कि यह दोनों मेरे बेटे को मारना चाहते हैं अगर मेरे बेटे के साथ कोई घटना होती है तो इसमें वोही जिम्मेदार होंगे तो मेरे कंदे पर एक लड़के नहीं चुड़ी रख रिखती है और मेरी मोम के उफ़र तबंचर रख रहते हैं तो पैसे लेगा है मार पीट करके छोड़गा है हुए तो पहसे लोट कि अबेद कहले हुए तो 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 फिma करती है चाहएं इसको को सिर्च से पत तो कि ईस से पहले भी कभी हमला कहा रहा थो जिए झा तूस दिन क्याठा थे आप से तुम्हेरा है थे मेरे करने आप साथ ए जरा थे परवागा झाल शुचार को जड़ा थे जिए जी रहें अड़ा है इसे पहले नहीं है वर और कुछ कहा थे अपर हुआ तो छब का फुली चोर कौन है नम मेरी आतमे नाम मदील ना एक साहिल है एक नादमी साहिल काहितली क्या वज़े क्यों बारना चाहते हैं यह निवाज़ा सकते हैं कि किसी की चौहाय में है अपने आप है यह हमारे पता नहीं है दस जार रुपर कैसे कब ले गाए एक दिन पर रे लेगे विचे काहि क्या है और पादमार इन इन आप अधिन आए दिए आए लेगे नाए पर आपना पताओ क्या आप को आधा यह काहिए दिए सुमवर मैं तुमवर किसाई को पैसे मांग रहा थे कोई और वत बचे बस यह बचे हुआ खाली पैसे मांगे आए का इसे हमारे लोगे